Hello everyone and welcome back to the channel. I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं one liner question of general English of six semester batch 2018 and the backlog batches of 2016 and 17। तो वीडियो को स्किप मत करना, एंड तक देखना। वीडियो को शुरू करने से पहले जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जो bell icon होता है उसको भी दबा दीजिए, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिलेगी। इसके अलावा मैंने बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हैं regarding general English of six semester, तो अगर आपने उन वीडियोज़ को अभी तक नहीं देखा है, go and check out on playlist, आप वहाँ जाके उन वीडियोज़ को चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। Question number one is language of advertisement. तो इस क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि लैंग्वेज ऑफ एडवर्टाइजमेंट इज, ठीक है। तो लैंग्वेज ऑफ एडवर्टाइजमेंट इज, तो ये कैसी होनी चाहिए, ठीक है, ये होनी चाहिए कैची या फिर हम कह सकते हैं अरेस्टिंग, ठीक है। तो कैची का मतलब होता है दिलकश, ठीक है। ऐसी लैंग्वेज इसमें इस्तेमाल करना चाहिए जो कि सादा हो, जो कि आसान हो, जो हर किसी को जल्द ही समझ आए, ठीक है। तो अगर हम बात करेंगे अरेस्टिंग की या हम इसकी लिटरली मीनिंग जानेंगे तो वो होता है गिरफ्तार, ठीक है। यानी ऐसी लैंग्वेज होनी चाहिए जो कि लोगों के माइंड को, जो कि ऑडियंस के माइंड को अरेस्ट करे, ठीक है, okay. So question number two is characteristic of an advertisement. तो इस क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि जो कैरेक्टर होते हैं एडवर्टाइजमेंट के, ठीक है, इनका मकसद क्या होता है, मोटिव क्या होता है, ठीक है। जब भी हम एडवर्टाइजमेंट बनाते हैं तो इनका मोटिव क्या होता है, इनका कैरेक्टर क्या होता है, ठीक है, ओके, यानी इनका किरदार क्या होता है। तो सबसे पहले बात करेंगे हम टाइप्स ऑफ एडवर्टाइजमेंट की। देखिए जो टाइप्स होते हैं एडवर्टाइजमेंट के वो दो तरह के होते हैं, ठीक है। एक होता है classified ads, okay, classified ads, और दूसरे होते हैं कमर्शियल एड्स। ये जो कमर्शियल एड्स होते हैं ये मोर एक्सपेंसिव होते हैं as compare to classified ads, क्योंकि जो कमर्शियल एड्स होते हैं इनमें हम इमेजेस का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, इनमें हम स्केचेस का इस्तेमाल करते हैं, इनमें हम वीडियोस का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। आपने टीवी पे देखा होगा, क्योंकि आज टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप चल रहा है, तो अगर आप मैच देखते हो, ठीक है, तो वहाँ पे जब भी ओवर ख़त्म हो जाता है तो एडवर्टाइजमेंट आते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से जो क्लासिफाइड एड्स होते हैं इनको हम एक रेक्टो रेक्टेंगुलर बॉक्स में रखते हैं, ठीक है। इस तरह से एडवर्टाइजमेंट बना बनाया जाता है, ठीक है। तो ये जो एक्स, ये जो कम क्लासिफाइड एड्स होते हैं ये लेस एक्सपेंसिव होते हैं as compare to commercial ads, ठीक है।
तो अब हमने इस क्वेश्चन में बताना है कि जो किरदार होता है एडवर्टाइजमेंट का, तो एडवर्टाइजमेंट का मतलब होता है टू पे अटेंशन, ठीक है। यानी हम एडवर्टाइजमेंट इसलिए बनाते हैं ताकि हम जो हमारे गुड्स है या हमारी सर्विसेज है उस चीज़ को प्रमोट करें, ठीक है। उनको प्रमोट करने के लिए हम गुड एडवर्टाइजमेंट बनाते हैं, ठीक है। तो जो एडवर्टाइजमेंट होते हैं इनका मकसद ही होता है कि टू इंस्पायर ए कस्टमर। अगर हम एडवर्टाइजमेंट बनाते हैं तो हम उसमें इस तरह की लैंग्वेज को ऐड करते हैं, हम कैची लैंग्वेज ऐड करते हैं या हम अरेस्टिंग लैंग्वेज यूज़ करते हैं ताकि जो एक कस्टमर है वो इंस्पायर हो जाए या फिर एक जो बायर है वो कन्विंस हो जाए। ओके, तो इनका कैरेक्टर, इनका किरदार यही होता है कि जो कस्टमर है वो इंस्पायर हो जाए और जो बायर है वो कन्विंस हो जाए। Okay, so question number three is media used for advertisement. तो इस क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि एडवर्टाइजमेंट के लिए हम किन ज़रियों का इस्तेमाल करते हैं। ओके, तो यहाँ पे जो आंसर्स है वो है newspapers, magazines and TV. Okay, क्योंकि जब भी हम न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, ठीक है, तो जो लास्ट पेज होता है न्यूज़पेपर का, वहाँ पे बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट हमें देखने को मिलते हैं। इसी तरह हम मैगजीन पढ़ते हैं तो वहाँ पे भी हमें बहुत सारे, अ, जो एड्स होते हैं, एडवर्टाइजमेंट होते हैं, वहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं। तो आप सबको पता है कि टीवी पे आप रोज़मर्रा अगर आप चाहे आप कोई मूवी देख रहे हो, चाहे आप मैच देख रहे हो या और कुछ देख रहे हो, तो ऐड तो वहाँ पे लगता ही लगता है, ठीक है। सो मतलब इन मकसद का, अ, जो एडवर्टाइजमेंट होते हैं इनका मकसद क्या होता है? इनका मकसद ही होता है कि वो अपने जो गुड्स है या उनके जो सर्विसेज है उन चीज़ को प्रमोट करने के लिए वो एडवर्टाइजमेंट देते हैं, ठीक है। इसी तरह से हमने ये बताना है कि जो ज़रिया होता है एडवर्टाइजमेंट का वो न्यूज़पेपर्स होते हैं, मैगजीन्स होते हैं, टीवी होते हैं, ठीक है। So next question is cheap informative for advertisement, ठीक है। देखिए हमें इस यहाँ पे बताना है कि सस्ता ज़रिया क्या होता है एडवर्टाइजमेंट का। सो दैट इज़ न्यूज़ पेपर्स, क्योंकि आप सबको पता होता है कि जो क्लासिफाइड एड्स होते हैं, ठीक है, जो क्लासिफाइड एड्स होते हैं वो हमें कहाँ पे देते हैं, वो हम देते हैं न्यूज़पेपर्स में, क्योंकि वो लेस एक्सपेंसिव होते हैं, उनमें हमें किसी तरह का इमेजेस, आ, इस्तेमाल नहीं करते हैं, उनमें हम किसी तरह के वीडियोस इस्तेमाल नहीं करते जिस तरह से हम किस में करते हैं कमर्शियल एड्स में। ओके, तो कमर्शियल एड्स जो टीवी पे आते हैं, ठीक है, आपने जहाँ पे, आ, आजकल जो, आ, एड्स होते हैं टीवी पे, जब भी आप मैच देखते हो तो वहाँ पे जो एड्स आते हैं उन एड्स को हम कमर्शियल एड्स कहते हैं, क्योंकि उनमें बहुत सारे विजुअल्स का इस्तेमाल किया जाता है, जिस तरह से इमेजेस का, जिस तरह से वीडियोस का, जिस तरह से एक्टर्स का इस्तेमाल किया जाता है, ताकि वो जो एडवर्टाइजमेंट है वो मोर अट्रैक्टिव लग सके, ठीक है, ताकि जो उनकी गुड्स है या सर्विसेज है, लोग उनकी जो ऑडियंस है वो अट्रैक्ट हो जाए उनके, आ, गुड से या फिर हम कह सकते हैं उनकी सर्विस से वो उससे खरीद सके। Okay, so question number five is best medium for advertisement is that is television. Okay, क्योंकि आप सब बहुत सारे लोग टेलीविज़न देखते हैं, टीवी देखते हैं, चाहे मैच हो, मूवी हो या कोई और प्रोग्राम चल रहा हो, ठीक है, तो वहाँ पे एड्स आते हैं, तो लोग जो आ, मतलब कोई कंपनी है वो ये बेहतर समझती है कि जो मेरी ऑडियंस है वो वहाँ से उस चीज़ को देखे और उसे खरीद सके। Okay, so best medium for advertisement is television. Okay, next is a simple protocol used for fetching email from mailbox is, तो that is POP 3. Okay, तो POP 3 stands for, it stands for Post Office Protocol 3. Okay, it stands for Post Office Protocol 3. तो इसका मकसद क्या होता है, क्या यूज़ होता है इसका, ठीक है, तो ये जो पॉप थ्री होता है जिसे हम कहते हैं पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, ठीक है, ये इस्तेमाल किया जाता है किस लिए, जो रिसीव, जो ईमेल होती है, जो ईमेल्स हमें रिसीव होती है थ्रू आउट द इंटरनेट, वो हमें इसके ज़रिए रिसीव होती है, ठीक है, यानी यही पॉप थ्री उन्हें रिसीव करता है। Okay, so question number seven is email is made up of, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है टू पार्ट्स, यानी जो ईमेल है it is made up of two parts. तो अब ये जो टू पार्ट्स है ये क्या है, क्या है ये two parts? So that is user name और दूसरा होता है डोमिनन नेम। ओके, एक होता है यूजर नेम, दूसरा होता है डोमिन नेम। इन दो हिस्सों से, इन दो पार्ट से एक ईमेल बनती है, ठीक है। So next is question number eight, the email component of Internet Explorer is called, तो उसे हम कहते हैं क्या, Outlook Express. Okay, so next is question number nine, the tone of email should be, so it might be very aggressive. Okay, tone का मतलब होता है लहजा। So next question is SWOT stands for, तो स्वाट का मतलब क्या है? स्वाट का मतलब होता है strength, weakness, opportunity, opportunity and threat. Okay, तो अब हमने जाना है कि जो ये वर्ड स्वाट है ये क्या है, इसका इस्तेमाल क्या है, इसका यूज़ क्या है। देखिए जो बड़ी कंपनीज होती है, फॉर एग्जाम्पल लेट्स से कि कोई एमएनसी है, मल्टीनेशनल कंपनी होती है, ठीक है, तो ये जो कंपनी है होती है, ठीक है, ये एक तरह का टूल होता है, ठीक है, हम कह सकते हैं कि इट्स अ सिंपल टूल जो कि बड़ी कंपनी होती है उनको ये मदद करती है किस चीज़ में, to analyse that what your company does, यानी जो आपकी कंपनियाँ है वो क्या कर रही है, उन्हें वो मतलब उस चीज़ को मदद करने के लिए इस टूल का इस्तेमाल किया कर, आ, किया जाता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल कि आपकी कंपनी की जो स्ट्रेंथ है वो अपनी कंपनी की स्ट्रेंथ चेक करने के लिए इस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, यानी जो वर्ड स्वाट है इस चीज़ का मतलब इसका इस्तेमाल करने के लिए वो क्या करते हैं, वो देखते हैं कि जो हमारी कंपनी है वो कहाँ पर है, ठीक है, क्या कर रही है, उनकी पोजीशन क्या है, उनकी वीकनेस क्या है, ठीक है। Okay, so SWOT stands for strength, weakness, opportunity, threat, ठीक है। यानी स्वैट, जो स्वॉट होता है, अ, हम कह सकते हैं कि it is a simple tool that can help you to analyse that what your company does. Okay, so question number 11 is a good advertisement has. तो एक जो गुड एडवर्टाइजमेंट होता है, या हम कह सकते हैं कि जो एडवर्टाइजमेंट होता है इसकी लैंग्वेज कैसी होनी चाहिए, इसकी लैंग्वेज होनी चाहिए कैची और फ्लावरी। तो इसको ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है। Okay, so question number 12 is the term advertising has been derived from. तो ये डिराइव हुआ है एक लेटिन वर्ड से, एडवर्टी से। ओके, कहाँ से? एडवर्टी से। Question number 13 is the word advertising mean. तो इसका मतलब क्या होता है? To drive the attention towards something, और we can say to pay attention. Okay, so question number 14 is the essay should be. तो एसे कैसा होना चाहिए, क्या ये शॉर्ट होना चाहिए, क्या ये लॉन्ग होना चाहिए? क्योंकि एसे जो होते हैं it is short as well as long. Okay, so question number 15 is characteristic of good essay. तो इस क्वेश्चन में हमने बताना है कि जो कैरेक्टर्स होते हैं एसे के वो कैसे होते हैं, क्या ये पर्सनल टच होते हैं, डिफाइनड स्टाइल। ओके, तो personal touch is also a character of good essay and we can say dignified style is also as, uh, also a character of good essay. Okay, so question number 16 is essay which tells a story, ठीक है। देखिए ऐसे एसे को हम क्या कहते हैं जो कि किसी स्टोरी को नरेट करे, ठीक है, जो कि हमें किसी वाक्य के रिगार्डिंग, ठीक है, किसी इंसिडेंट के रिगार्डिंग हमें स्टोरी बताए, उस तरह के एसेज को हम नरेटिव एसे कहते हैं, जो कि किसी स्टोरी को नरेट करे, ठीक है, जो कि किसी इंसिडेंट को नरेट करे, उस तरह के नरेट, अ, एसेज को हम नरेटिव एसे कहते हैं। Okay, so question number 17 is descriptive, uh, descriptive essay describes, ठीक है। जो डिस्क्रिप्टिव एसे होता है तो ये वर्ड से ही पता चलता है कि किसी चीज़ को डिस्क्राइब करना, ठीक है, डिस्क्रिप्टिव, ओके, अ, मतलब किसी चीज़ को डिस्क्राइब करना, उस तरह के एसेज को हम क्या कहते हैं, उस तरह के एसेज को हम कहते हैं क्या, डिस्क्रिप-, अ, डिस्क्रिप्टिव एसे डिस्क्राइब्स। यानी जो डिस्क्रिप्टिव एसे होते हैं ये डिस्क्राइब करते हैं किसी पर्सन को, किसी प्लेस को, ठीक है। यानी जो एसे किसी प्लेस को डिस्क्राइब करे, किसी पर्सन को डिस्क्राइब करे, ठीक है। फॉर एग्जांपल लेट्स से कि मैं यहाँ पे बात करूँगा गुलमर्ग की, ठीक है। अगर मैं गुलमर्ग के रिगार्डिंग कोई एसे लिखूँगा तो इस तरह के एसे को मैं कहूँगा इट्स ए डिस्क्रिप्टिव एसे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इसके अलावा मैं अल्लामा इकबाल पे कोई एसे लिखना चाहता हूँ, तो जब मैंने इसके ऊपर कोई, अ, एसे लिखा तो इस तरह के एसे को मैं क्या कहूँगा, ये है descriptive essay. Okay, so question number 18 is essays are the collection of one's thought. देखिए इस क्वेश्चन में हमने बताना है कि जो एसेज होते हैं जिसमें हम किसी पर्सन, किसी प्लेस की थॉट को, या सॉरी प्लेस की नहीं, किसी पर्सन के थॉट को ले, तो उस तरह के एसे को हम क्या कह सकते हैं, उस तरह के एसे को हम कहते हैं रिफ्लेक्टिव एसेज। ओके, So next question is question number 19, Amartya Sen was born in. तो अमर्त्य सेन कहाँ पे पैदा हुए थे? ये वाज बॉर्न, यहाँ पे पैदा नहीं, मतलब बताना है कि वो कब पैदा हुए, ठीक है। तो अमर्त्य सेन जो पैदा हुए थे वो हुए थे 3 नवंबर 1933, ओके। कहाँ पे? वेस्ट बंगाल में। वहाँ पे एक जगह है S A N T I N I Santiniketan, okay, वहाँ पे ये पैदा हुए थे। So next question is Amartya Sen was a specialist in. तो इस क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि जो अमर्त्य सेन है, जो अमर्त्य सेन थे वो किस में स्पेशलिस्ट थे। आप सबको पता था कि वो एक वेल एंड रिनोव्ड इकोनॉमिस्ट थे, ठीक है, very well and renowned economist. उन्होंने इकोनॉमिक में भी नोबेल प्राइज हासिल किया था कि इन द ईयर ऑफ 1998, लेकिन किस में? इकोनॉमिक science में, या जिसे और हम कहते हैं development economics. Okay, so question number 21 is how to जज ग्लोबलिज्म पब्लिश्ड, ठीक है। तो ये पब्लिश हुई थी इन द ईयर ऑफ 2002, ठीक है, एन अमेरिकन प्रॉस्पेक्ट। तो ये एक, ये जो अमेरिकन प्रॉस्पेक्ट था ये एक मंथली मैगजीन था और आर्टिकल था किसका? अमर्त्य सेन का, जो कि पब्लिश हुआ 2002 में। ये यानी जो हाउ टू जज ग्लोबलिज्म है ये पब्लिश हुआ था 2002 में इस आर्टिकल के under. Okay, so question number 22 is how to जज ग्लोबलाइजेशन रिटर्न बाय। तो ग्लोबलाइजेशन को किसने लिखा था, हाउ टू जज ग्लोबलाइजेशन, तो इसको लिखा था किसने? That was Amartya Sen. Okay, so next question is question number 23, according to Amartya Sen the technology of printing book belongs first. तो ये कहाँ से था? चाइना से। Okay, next question is I have a dream a book और ए स्पीच। तो इस क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि जो आई हैव अ ड्रीम है क्या ये बुक है या फिर स्पीच है। तो आप सबको पता होगा कि ये क्या है, ये स्पीच है जिसको दिया था किसने? मार्टिन लूथर किंग ने। ओके, जो, जो कि एक अमेरिकन सिविल राइट्स एक्टिविस्ट थे, उन्होंने इसको दिया था in the year of twenty eighth August 1963 में। Okay, so next question is speech I have a dream delivered by. तो मैंने पहले ही कहा कि इसको दिया था किसने? मार्टिन लूथर किंग ने। When was speech I have a dream delivered, तो ऑलरेडी इसको भी डिस्कस किया है, सो दैट इज 28 अगस्त 1963। सो आज का क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन भी करते हैं। So that is Martin Luther King Junior uses the image of the valley represents to, so that is bad times. Okay, so that was all about today's topic. Hope you like this video. अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।